हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज रीजनिंग के वीडियो में हम देखने वाले हैं रीजनिंग के Top 100 क्वेश्चन सीरीज का एक और नया पार्ट, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है RPF SI constable, UP police constable के लिए। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। और ये पूरी एक सीरीज मैंने स्टार्ट कर रखी है जिसमें डेली एक मैं रीजनिंग की वीडियो अपलोड करता हूँ। इसकी एक playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, जो वीडियो अभी तक अपलोड हो चुकी है आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से आपको डेली रीजनिंग की वीडियो, मैथ की वीडियो, प्रैक्टिस Online test की वीडियो मिलती रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, और मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी और आप वीडियो को एक लाइक तो जरूर करेंगे और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आपको क्वेश्चन जो स्क्रीन पर दिखेगा आप उसे खुद भी ट्राई कर सकते हैं, उसको ट्राई करके जो भी आपका राइट आंसर आता है उसे नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका एनालॉगी से, तो इसको ट्राई करके देखिए क्या इसका आंसर आएगा। वीडियो को रोक करके ट्राई करिएगा। देखिए बेसिकली इसमें चल क्या रहा है, ए सी ई लिखा है। अगर ए और सी के बीच का डिफरेंस मैं चेक करूँ तो प्लस टू का आ रहा है, ठीक है। फिर सी और ई के बीच का डिफरेंस भी प्लस टू का आ रहा है, यानी कि प्लस टू प्लस टू इसमें चल रहा है। बट फिर ई से के सीधा चला गया, इसका मतलब ये प्लस सिक्स हो गया। तो जब हम रेशियो से चेंज कर रहे हैं, यानी कि ए सी ई के बाद जब दूसरे वाला हम देख रहे हैं ग्रुप, तो वो प्लस सिक्स से इंक्रीज होता है। इस ग्रुप से इस ग्रुप पे गए तो प्लस सिक्स से इंक्रीज हुआ है, ई से प्लस सिक्स करेंगे तो के पे आ गया। अब के और आई के बीच में माइनस का डिफरेंस दिख रहा है, ठीक है। के और आई के बीच में मुझे माइनस का डिफरेंस दिख रहा है माइनस टू का, यानी कि आई के से पहले दो पहले आ जाता है, तो इनके बीच में माइनस टू का आ गया। फिर इसके बीच में भी माइनस टू का आ गया। तो अब मैं समझ चुका हूँ कि क्या सीरीज इसमें चल रही है। पहले ग्रुप में प्लस टू प्लस टू, ठीक है, फिर दूसरे ग्रुप में माइनस टू माइनस टू, और जब ग्रुप चेंज होता है उसमें प्लस सिक्स से इंक्रीज होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले ग्रुप में देखिए, जी से एम के बीच में क्या है, प्लस का इंक्रीमेंट है, ठीक है, प्लस का सिक्स का इंक्रीमेंट हमने कर दिया, और इससे पहला ग्रुप माइनस वाला था तो इसमें प्लस टू प्लस टू। फिर अब नेक्स्ट ग्रुप पे आप जाएंगे तो प्लस करेंगे, तो क्यू में प्लस सिक्स करेंगे तो कितना आएगा, डब्लू आ जाएगा। तो डब्लू और फिर यहाँ पे प्लस टू वाला ग्रुप आपका हो चुका है तो माइनस चलेगा, तो डब्लू से माइनस टू करेंगे यू, और यू से माइनस टू करेंगे तो एस, तो डब्लू यू एस आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, W U S is the right answer. दोस्तों अगर समझ में आ रहा है तो बता दीजिए, अगर समझ में नहीं आया तो फिर भी बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। समझ में आते तो लाइक कर दीजिए, उससे मेरे को पता चल जाता है कि हाँ समझ में आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे इन दो, इनमें प्लस मतलब पहले ग्रुप में प्लस टू का सीक्वेंस थी, इसमें माइनस टू का हो गया, फिर प्लस टू का, फिर माइनस टू का, और जब ग्रुप चेंज होता है इसमें प्लस सिक्स का है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टू सीरीज का। तो सीरीज वाले इस क्वेश्चन में यहाँ पे क्या आएगा क्वेश्चन मार्क के बाद, यानी कि सीरीज में नेक्स्ट क्या आएगा ये आपको बताना है। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँ तो सीरीज है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। जब भी इंक्रीजिंग ऑर्डर में सीरीज चलती है तो मैंने आपको दो तीन चीज़ें बताई हैं। एक तो या तो प्लस चला होगा या मल्टीप्लाई चली होगी, ठीक है भाई। इंक्रीज कब हो सकती है सीरीज, या तो इसमें कुछ ना कुछ प्लस होता हुआ चल रहा होगा या फिर इसमें कुछ मल्टीप्लाई चल रही होगी, दो ही कंडीशन में तो होती है। फिर आपका स्क्वायर में भी होती है, क्यूब में भी होती है। स्क्वायर क्यूब वाली कंडीशन में एकदम समझ में आ जाता है कि ये किसी नंबर के स्क्वायर लिखे हुए हैं, किसी नंबर के क्यूब लिखे हुए हैं, तो ये स्क्वायर और क्यूब वाली तो सीरीज नहीं लग रही है। अब मल्टीप्लाई में भी मैंने एक चीज़ आपको बताई है, अगर मल्टीप्लाई में सीरीज चलती है तो वो बहुत जल्दी जल्दी इंक्रीज हो जाती है, तो ये मल्टीप्लाई भी वाली सीरीज नहीं है। तो अब सीरीज बची कौन सी है, प्लस वाली सीरीज बची है। डिफरेंस चेक कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। इन दोनों का बीच का डिफरेंस कितना है सिक्स, इन दोनों के बीच का डिफरेंस नाइन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ गया ट्वेल्व, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या डिफरेंस आना चाहिए, देखिए सिक्स से, ओ, सॉरी थ्री से इंक्रीज चल रहा है, थ्री इंक्रीज ये हुआ, थ्री इंक्रीज ये हुआ, तो नेक्स्ट थ्री इंक्रीज करेंगे तो फिफ्टीन, तो यानी कि थर्टी थ्री में फिफ्टीन प्लस करना है, तो फिफ्टीन प्लस करेंगे फोर्टी एट आपका राइट आंसर आ जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। देखिए यानी कि थ्री थ्री का इंक्रीमेंट करते चल रहे हैं, पहले सिक्स प्लस किया, फिर नाइन प्लस किया, फिर आपका ट्वेल्व प्लस किया, फिर प्लस फिफ्टीन कर देंगे, ठीक है। तो फिफ्टीन प्लस करते ही यहाँ पे फोर्टी एट आ जाएगा और आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आई होप कि समझ में आ गया होगा। राइट आंसर जो भी आते हैं कमेंट बॉक्स में बताते रहा करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री आपका है, इसमें बताना है दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें कौन सी संख्या गलत है वो आपको बतानी है, तो ट्राई करके देखिए, ठीक है। वीडियो को रोकिए और ट्राई करके देखिए क्वेश्चन में आप आंसर सही ला पाते हैं या नहीं ला पाते हैं। तो इस वाली सीरीज में मैं आपको बताता हूँ क्या चल रहा है। देखिए ट्वेंटी से फोर्टी हो गया, यानी कि डबल हो गया, मल्टीप्लाई चल सकता है, यानी कि टू की मल्टीप्लाई चली होगी। फोर्टी से टू हंड्रेड हो गया तो मल्टीप्लाई फाइव की हो सकती है, ठीक है भाई। जब फोर्टी में आप फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। ठीक है, सीरीज बहुत इंक्रीजिंग से हो रही है इसलिए मैं मल्टीप्लाई यहाँ पे करके देख रहा हूँ डायरेक्ट ही। फिर यहाँ पे डबल हो गया, यानी कि मल्टीप्लाई टू की चली होगी। फिर यहाँ पे आपका फाइव टाइम हो गया, यानी कि मल्टीप्लाई फाइव की चली होगी। फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई टू की कर देंगे और फिर यहाँ पे नेक्स्ट आपका मल्टीप्लाई फाइव की होगी। तो यहाँ पे अगर फोर थाउजेंड में फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है एट थाउजेंड, तो यही आपका रॉन्ग हो जाएगा। तो आपको सीरीज़ जो है वो समझ में आ गई कि क्या सीरीज़ थी और उसमें क्या गलत है, कौन सी संख्या गलत है वो आपको समझ में आ गया। भाई पहले एक बार मल्टीप्लाई टू की हो रही है, फिर फाइव की हो रही है, फिर टू की हो रही है, फिर फाइव की हो रही है, फिर टू की हो रही है, फिर फाइव की होगी। जब फोर थाउजेंड में फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी थाउजेंड आपका बनना चाहिए और बन क्या रहा है केवल एट थाउजेंड, तो इसका मतलब यही आपका ऑप्शन सी राइट आंसर बन जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए अब आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये भी एक एनालॉगी का क्वेश्चन है, इसको ट्राई करके देखिए। यहाँ पे है कि सिक्स फाइव टू फोर को नेक्स्ट लिख दिया गया है, सिक्स फोर सिक्स फाइव लिख दिया गया है, तो नेक्स्ट क्या लिखा जाएगा नाइन सिक्स थ्री एट को, तो इनके बीच में रिलेशन फाइंड आउट कर लीजिए, नेक्स्ट आप खुद ही निकाल लेंगे, ठीक है। इनके बीच में जो रिलेशन है, देखिए सिक्स को हमने सिक्स लिख दिया है, ठीक है, फाइव में से माइनस वन करके लिख दिया है, यानी कि प्लस जीरो किया गया है, माइनस वन किया गया है, फिर प्लस फोर किया गया है और फिर आपका प्लस वन किया गया है। तो सीरीज क्या चल रही है, प्लस जीरो यानी कि कुछ प्लस नहीं किया गया है, फिर आपका माइनस वन, ठीक है, फिर प्लस फोर और फिर प्लस वन, तो ये वाली सीरीज चल रही है। तो डिट्टो यही इसमें कर देना है, नाइन को वैसे का वैसा नाइन लिख देना है, सिक्स में से आप माइनस वन करेंगे तो फाइव आपका आ जाएगा, थ्री में प्लस फोर कर देंगे तो आपका सेवन हो जाएगा, एट में प्लस वन कर देंगे तो आपका नाइन बन जाएगा। तो यही सीरीज मैंने किया, पहले जीरो प्लस किया यानी कि नाइन को वैसे को वैसे लिख दिया, माइनस वन किया ये कर दिया, फिर नेक्स्ट हमने प्लस फोर कर दिया और फिर बाद में प्लस वन कर दिया, क्योंकि यही सीरीज इसमें चल रही थी। तो आपका राइट आंसर क्या बन गया, नाइन फाइव सेवन नाइन। तो देख लीजिए नाइन फाइव सेवन नाइन किस में है, ऑप्शन डी आपको दिख जाएगा राइट आंसर, ठीक है। तो ये बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन होते हैं, धीरे धीरे मैं आपको कवर करा रहा हूँ, हर एक टाइप का क्वेश्चन कवर करा दूंगा। बस अगर आपको पसंद आती है वीडियो, समझ में आती है तो एक लाइक का बटन जो है ना उसको दबा दिया करें, बाकी तो सारी चीज़ें मुझे पता चली जाती है कि कितना आपको समझ में आ रहा है, उससे मुझे भी मोटिवेशन मिल जाता है आपके लिए वीडियो बनाते रहने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, पैटर्न को पूरा करने और क्वेश्चन मार्क को प्रतिस्थापित करने के लिए सही विकल्प का पता लगाएं। यहाँ पे आपको इसमें से बताना है कि कौन सा राइट रहेगा, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा। ऑप्शन तो शायद यार इसके मैं लिखने भूल गया, चलिए कोई नहीं, आप इसमें बताइए कि यहाँ पे क्या आएगा। पैटर्न तो आपको समझ में आ ही जाएगा अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं। देखिए इसमें चल रहा है इन सभी को प्लस करके, भाई नीचे वाली आपको बड़ी नज़र आ रही है ना संख्या, तो कुछ ना कुछ ऊपर वालों का कॉम्बिनेशन बन के ही बड़ी बनी होगी। अब बड़ी कैसे बन सकती है, प्लस करके नहीं बन सकती, मल्टीप्लाई करके नहीं बन सकती, तो तीसरा क्या आता है फिर आपका, प्लस करके स्क्वायर करके देखिए, तो फोर प्लस वन फाइव और प्लस टू सेवन, सेवन का स्क्वायर करेंगे फोर्टी नाइन, तो समझ में आ गया। फिर यहाँ पे चार और दो छः, छः और दो आठ, आठ का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा चौंसठ। अब यहाँ पे लिखा है वन सिक्सटी नाइन और यहाँ पे आपको बताना है, तो इसका मतलब आपको ये देखना पड़ेगा कि ये किसका स्क्वायर होता है। तो वन सिक्सटी नाइन आपका थर्टीन का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब थर्टीन का अगर स्क्वायर ये है तो यहाँ पे ये तीनों नंबरों का सम जो है वो थर्टीन होना चाहिए। तो फाइव और थ्री कितना होता है एट, थर्टीन में से एट को माइनस कर दीजिए कितना आएगा फाइव, तो इसका मतलब यहाँ पे फाइव आना चाहिए, ठीक है। समझ गए ना क्यों कैसे फाइव आया यहाँ पे, भाई इन तीनों का कॉम्बिनेशन बन के उन इन तीनों के सम का स्क्वायर करके ये आ रहा है। ये स्क्वायर किसका थर्टीन का है, तो आपको इन तीनों का सम थर्टीन बनाना पड़ेगा। तो पाँच और तीन आठ तो बन रहा है, फिर कितना और प्लस करें उसमें थर्टीन बन जाए, फाइव और प्लस करना पड़ेगा, तो यहाँ पे फाइव रख दीजिए, तो फाइव और फाइव टेन और थ्री थर्टीन, तो थर्टीन का स्क्वायर आपका वन सिक्सटी नाइन, तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो गया फाइव। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर जो फाइव है आपका, इसमें भिन्न बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन भिन्न है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगा के देखें तो सब कुछ ठीक ठाक है, चीज़ें तो बहुत उल्टी सीधी है, बट अगर इस वाले को अब आप देखो तो ये जो त्रिभुज है आपका, जो ट्रायंगल है, ये खाली है, बट यहाँ पे इसमें एक लाइन आ गई है, तो इसी की वजह से ऑप्शन ए भिन्न हो जाएगा, ठीक है भाई। तो option A is the right answer. Question number six को ट्राई करके देखिए, ट्राई में क्या रहेगा। अगर मैं सिक्स की बात करूं तो सिक्स में क्या है कि ये तीनों के तीनों, सॉरी दोनों के दोनों, जो दो ये लाइनें हैं इसमें हल्की हल्की, सभी में अलग अलग रखी है, मतलब अलग अलग डायरेक्शन में बोल सकते हैं या फिर अलग अलग कोनों पे हैं। बट इस सी ऑप्शन में <clears throat> सॉरी ये एक ही जगह मिला दी गई है, या फिर हम बोल सकते हैं एक ही डायरेक्शन में इनका फेस कर दिया गया है। तो ये भी हम यहाँ पे ऑप्शन सी को राइट आंसर लगा सकते हैं, ये भिन्न हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके के क्वेश्चन भी आते हैं, मैं आपको हर एक टाइप का क्वेश्चन कराने के लिए रेडी हूँ, बट आप वीडियो को पूरा देखने के बाद में लाइक कर दिया करें और अपने दोस्तों को शेयर कर दिया करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें बोला जा रहा है मनीष उत्तर की ओर मुख करके 30 मीटर चलता है। मनीष जो है वो उत्तर की ओर मुख करके 30 मीटर चलता है, इसके बाद वह बाईं ओर मुड़कर जाता है और 20 मीटर चलता है, इसके बाद फिर वह बाईं ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है। आप बताएं कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है। तो चलिए मनीष को चला देते हैं सबसे पहले 30 मीटर उत्तर की ओर। तो मनीष कहीं से भी चलेगा, वो जो पॉइंट होता है जहाँ से वो चलता है वो ये पॉइंट होता है, यानी कि उत्तर ये वाली डायरेक्शन है तो इस पॉइंट से वो चलेगा। तो इस दिशा में, उत्तर की दिशा में वो 30 मीटर चलता है, तो हमने उसको चला दिया। 30 मीटर चलने के बाद में बोला जा रहा है इसके बाद वह बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। अब मुझे ये बताइए, अगर आपका फेस उत्तर की डायरेक्शन में है तो आपका बाईं ओर कौन सा होगा, आपका लेफ्ट साइड कौन सा होगा। तो जैसे आप अभी मोबाइल को पकड़ के वीडियो देख रहे हो तो यही आपका लेफ्ट जो साइड, जो साइड आपकी लेफ्ट साइड है यानी कि बाएं साइड है, वही आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो इस डायरेक्शन में, क्योंकि आपका फेस भी उसी डायरेक्शन में है और जो मनीष है उसका फेस भी उसी डायरेक्शन में है, तो अब वो 20 मीटर चलेगा, यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन बोल रहा हूँ सॉरी, सी पॉइंट पे वो आ गया है 20 मीटर चलने के बाद, ठीक है। उसके बाद बोला जा रहा है इसके बाद फिर वह बाईं ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है। अब फेस किस डायरेक्शन में हो गया भाई, इस डायरेक्शन में फेस है तो उसका बाईं ओर ये हो जाएगा और दाईं ओर ये हो जाएगा, यानी कि राइट और लेफ्ट ये हो जाएगा। तो इस साइड में मुड़ता है और 30 मीटर यहाँ पे आ जाता है डी पॉइंट पे, ठीक है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है अब बताएं कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है और कितनी दूरी पर है। तो दूरी तो मैं आपको बता दूं, ये वाली उसकी देखिए पूरा का पूरा मैंने यहाँ पे बता रखा है आपको। दूरी तो ये वाली उसकी यही वाली दूरी हो जाएगी, ठीक है भाई। अगर आप देखें ये 20 मीटर है, ये भी 20 मीटर है, तो ये दूरी उसकी हो जाएगी 20 मीटर, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया 20 मीटर आपका। और जो यहाँ पे बात की जा रही किस दिशा में है, तो दिशा का मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर दूं कि अगर वो इस पॉइंट से चला है, ठीक है, ये पॉइंट है उसका चलने का, और उत्तर दिशा में वो गया है, फिर 30 मीटर जाने के बाद में 20 मीटर इस डायरेक्शन में जाने के बाद में फिर वहीं पे आ गया है, यानी कि इस पॉइंट से चला था तो ये वाली कौन सी है, पश्चिम है, ठीक है। तो पश्चिम डायरेक्शन मतलब अगर डायरेक्शन पूछी जाती किस डायरेक्शन में जा रहा है तो फिर आपका चेंज हो जाता, बट अभी वो पश्चिम ही में ही है यहाँ पे, ठीक है ना। अगर मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा समझाऊँ, देखिए उसने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, 30 मीटर गया, 20 मीटर इस डायरेक्शन में गया, फिर 30 मीटर आ गया, यानी कि ये वाली डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस सेम है, तो अभी वो यहाँ पे पश्चिम दिशा में ही है। अगर पूछा जाता किस दिशा में जा रहा है तो वो दक्षिण दिशा हो जाती, किस दिशा में जा रहा है पूछा है किस दिशा में है तो वो पश्चिम हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका 20 मीटर हो जाएगा, मतलब दूरी, और पश्चिम दिशा में हो जाएगा। आई होप कि आपको राइट आंसर समझ में आ गया होगा कि कैसे हुआ है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है, किस दिशा में है, एक दो चीज़ें होती है, किस दिशा में जा रहा है और किस दिशा में है, तो पश्चिम में ही है अभी तक वो, जाने की नहीं पूछी, अगर जाने की पूछी जाती है तो दक्षिण दिशा में जा रहा है। आई होप कि समझ में आपको आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन से। इसमें बोला जा रहा है मेरे पिता की बहन के बेटे की बेटी मुझसे किस प्रकार संबंधित है। मेरे पिता यानी कि चलिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, मेरे बहन के के बेटे की, मेरे पिता के बहन के बेटे की, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं अगर ये हूँ तो मेरे पिता की बहन, ये एक ही जनरेशन हो गई, तो मेरे पिता और उसकी बहन के बेटा की बेटी, देखिए बहन वो ये हो गई मेरे पिता की और उसके बेटे की बेटी ये हो गई, तो ये मेरा क्या हो गया, जो बेटा है बहन का बेटा, ये मेरा फुफेरा भाई हो गया, और जो इसकी बेटी होगी वो मेरी क्या लगेगी, भतीजी लगेगी, तो मेरी ये भतीजी हो जाएगी। तो किस तरीके से यहाँ पे रिलेशन हो गया इनका भतीजी का, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं, अगर आप इसको डायरेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो शायद थोड़ा टाइम लग सकता है, बट एक बार भी अगर आपने थोड़ा सा इसका डायग्राम बना लिया तो गलत तो बिल्कुल भी नहीं होगा और जल्दी भी हो जाएगा, ठीक है। आप क्या करेंगे, इतनी अच्छे तरीके से सजा के नहीं बनाना है, ये समझाने के लिए मैंने बनाया है। आप छोटा सा वेन डायग्राम बनाओगे कि मैं, मेरे पिता की बहन, यानी कि एक ही एक ही जनरेशन है ना, मेरे पिता और मेरी पिता की बहन एक ही जनरेशन में होंगे, यानी कि मेरी बुआ, तो ये एक जनरेशन के ही लिखना है आपको। फिर उसके बेटे की बात की जा रही है तो एक जनरेशन नीचे की बात की जा रही है, फिर उसके भी बेटी की बात की जा रही है तो एक जनरेशन की और नीचे की बात की जा रही है। तो अगर आप इस तरीके से वेन डायग्राम बना के क्वेश्चन को करते हैं तो चुटकियों में क्वेश्चन हो जाएगा और आप बहुत जल्दी मतलब देखते ही क्वेश्चन को कर सकते हैं अगर आप इस तरीके से क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि कुछ मकान दरवाजे हैं और सभी दरवाजे पेंसिल हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या किया, एक मकान बनाया और कुछ मकान दरवाजे हैं तो हल्का सा दरवाजे का इसमें कट लगा दिया। फिर यहाँ पे बोला सभी दरवाजे पेंसिल हैं तो ये दरवाजे हो गए और सभी के सभी दरवाजे पेंसिल है, तो इस तरीके से आप इसको कवर कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो बोला गया है कि कुछ मकान दरवाजे हैं तो आपने मकान वाले में हल्का सा कट लगाया तो कुछ मकान दरवाजे हो गए, ये दरवाजे हो गए, और फिर सभी दरवाजे पेंसिल है तो दरवाजों को पेंसिल से कवर कर दिया। निष्कर्ष यहाँ पे क्या है कि सभी मकान पेंसिल है। देखिए यहाँ पे सभी मकान, मकान ये है पेंसिल ये है, तो कभी इस कंडीशन में हो सकता है कभी मक, सारे मकान पेंसिल नहीं हो सकता तो मत लगाइए, बिल्कुल नहीं हो सकता, पहले को कट कर दीजिए, क्योंकि इनके बीच में सब वाली कंडीशन नहीं है, कुछ वाली कंडीशन हो सकती है। फिर यहाँ पे कुछ पेंसिल मकान है तो कुछ पेंसिल मकान हो सकती है बिल्कुल, क्योंकि पेंसिल ये है और मकान ये है कि कुछ वाली कंडीशन तो सेटिस्फाई होगी होगी, क्योंकि यहाँ पे कुछ दरवाजे मकान है। ठीक है, कुछ मकान जो है वो दरवाजे हैं, तो हल्का सा अगर कट इसमें लगा और सारे के सारे दरवाजे पेंसिल आ गए तो कुछ वाली कंडीशन को बिल्कुल सेटिस्फाई करेगा, तो यहाँ पे सेकंड वाला राइट हो जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भाई क्वेश्चन नंबर टेन है आपका कथन और पूर्वधारणाएं से। इसमें बोला जा रहा है जिन्हें प्रोत्साहित किया जाता है वे बच्चे सामान्यतः अच्छा प्रदर्शन करते हैं, एक प्रधानाध्यापक की ओर से अभिभावक को सूचना। यानी कि जो बच्चे जिन बच्चों को प्रोत्साहित किया जाता है वो अच्छा प्रदर्शन करते हैं। ठीक है, एक प्रधानाध्यापक अभिभावक को सूचना दे रहा है ये चीज़ की। तो यहाँ पे पूर्व धारणाएं क्या क्या है, कुछ अभिभावक बच्चों को प्रोत्साहित नहीं करते हैं, तो शायद नहीं करते होंगे तभी इस चीज़ को बोला जा रहा है। ठीक है, अगर वो प्रोत्साहित करते होंगे, अभिभावक अपने बच्चों को प्रोत्साहित करते होंगे तो शायद ये बोलते ही नहीं, तो नहीं करते होंगे तभी बोलने की आवश्यकता पड़ी है, तो इसका मतलब पहले वाला राइट हो जाएगा। यही चीज़ होती है सोचने की कथन और पूर्वधारणाओं में, स्टेटमेंट और अजम्पशन वाले क्वेश्चन में, कि आप कितना लेवल तक सोच सकते हैं। फिर दूसरे वाला है अभिभावक प्रधानाध्यापक की सलाह का पालन कर सकते हैं, तो ये भी आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पालन का जो अध्यापक प्रधानाध्यापक की सलाह का पालन कर सकते हैं इसलिए उनको बोला जा रहा है। अगर वो सलाह का पालन नहीं कर सकते, अगर यहाँ पे बोला जाता है कि प्रधानाध्यापक की सलाह का पालन करेंगे, करेंगे वाली बात गलत हो जाती, बट पालन कर सकते हैं ये वाली सही होगी, क्योंकि प्रधानाध्यापक जो होगा वो इसी चीज़ को बोलते हुए सोचेगा कि ये पालन कर सकते हैं।
ठीक है ना। तो सकने वाली बात जो होगी वो राइट रहेगी आपकी। अगर यहाँ पे होता हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, यानी कि कर सकने वाली बात तो क्या होगी, हंड्रेड परसेंट वाली हो जाएगी। और यहाँ पे क्या होगा, पालन कर सकते हैं, ये वाली बात आपकी एक आ, मतलब फिफ्टी फिफ्टी वाली हो जाएगी, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला भी आपका राइट हो जाएगा। आई होप कि आपको ये वाली कंडीशन समझ में आई होगी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये शायद ट्वेल्थ बीच में एक क्वेश्चन आपको ऊपर नीचे हो गया। तो यहाँ पे एस और टी, आपसे कुछ क्वेश्चन भी मैं पूछने वाला हूँ, वो भी आंसर बताइएगा आप, ठीक है, और पूरी वीडियो को देखिएगा। एस और टी का आपको क्या बताना है, वाटर इमेज नीचे रखा है, इसका मतलब आप इसको मिरर इमेज भी बोल सकते हैं, बस ये बोल सकते हैं कि मिरर नीचे रखा है। तो अब आपको बताना है एस और टी कैसे बनेगा। मैं आपको एक चीज़ समझाई थी कि एक तो इनकी डायरेक्शन चेंज नहीं होगी कि एस और टी यहाँ पे रखा है तो टी एस नहीं बन सकता कभी भी, ठीक है। तो जहाँ पे भी टी एस लिखा है, जैसे टी एस, टी एस और टी एस, तो यानी कि एक ऑप्शन यही बच रहा है, तो यही राइट आंसर हो जाएगा। अगर मान लीजिए चलिए ये टी एस यहीं पे ही होता, बट फिर आपको क्या चेक करना था कि जो चीज़ें यहाँ पे मिरर जो रखा है, ये वाटर जो है इसके पास में है, उसको पास में रखना है। अब टी का कौन सा हिस्सा पास में है, ये वाला पास में है ना, ये वाला नीचे वाला जिसमें कुछ भी नहीं है, ऊपर तो एक डंडा आपको दिख रहा है, तो ये दूर है, तो आपको नीचे ये दूर ही रखना है, इस तरीके से बनाना है, ठीक है। एस में भी आपको ये चीज़ वैसे के वैसे ही बनानी है इस तरीके से, तो यहाँ पे ये आपका ऑप्शन ही हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। देखिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, ये है आज के तीन क्वेश्चन, इन तीनों का आप राइट आंसर दीजिएगा, पहले, दूसरे और तीसरे का। ये आपके घर के लिए है, होमवर्क है आपके लिए। और इसी तरीके से हम और भी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं अगर आप डेली क्वेश्चन का आंसर भी देते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन तीनों क्वेश्चन का और इनका आंसर दे दीजिए, या फिर वीडियो को रोक लीजिए यहीं पे, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ यार एक बार लाइक कर।